तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। हम लोग हिंदी का सेशन अब शुरू कर रहे हैं और हिंदी के आपके बीच बीच में वीडियोज़ आती रहेंगी, खासकर इस दौरान, ठीक है। ये जून के लास्ट लास्ट तक आपकी वीडियोज़ हिंदी की भी आती रहेंगी, साथ में कुछ क्लासेस उत्तराखंड वगैरह और जीएस की भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। देखिए, मैंने आप लोगों से पहले कहा था, जो मैंने आपको हिंदी साहित्य वाला पोर्शन पढ़ा रखा है उसकी मैं एक दो वीडियोस दूंगा जिसमें आपको टॉप मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं बताऊंगा। हिंदी साहित्य के साथ क्या है कि कभी-कभी तो तीन से चार नंबर का क्वेश्चन वो पूछ देता है, तो आउट ऑफ ट्वेंटी में से अगर आपका चार नंबर के हिंदी साहित्य से क्वेश्चन आते हैं या तीन नंबर के क्वेश्चन आते हैं तो बहुत होता है, क्योंकि आप लोगों को सिलेक्शन चाहिए और सिलेक्शन के लिए एक एक नंबर की कितनी इंपॉर्टेंस है ये आप लोग खुद समझ जाएंगे एग्जाम के दौरान, ठीक है। तो जिन क्वेश्चनों को मैं कराऊंगा उनको आप उसी से आगे कंटिन्यू करना, और ये रैंडमली होंगे, एक प्रकार के विविध क्वेश्चन होंगे, वो आपके एग्जाम में निश्चित रूप से क्या होंगे, सहायक सिद्ध होंगे। तो देखिए, पहली बात तो ये है। दूसरी चीज़, एक चीज़ ध्यान देना, आप लोगों को ईयर वगैरह रटने में मत लगे रहना। जितने भी राइटर दिए हैं, कब पैदा हुए, क्या पैदा हुए, कितनी तारीख को पैदा हुए, नहीं आता पेपर में क्वेश्चन, ठीक है। दूसरा, वो उनकी किस जगह से संबंधित थे, या कोई एमपी से था, कोई यूपी से था, ये भी बहुत रेयर केस है कि ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। जनरली क्वेश्चन पूछता है इनकी रचनाओं से संबंधित एक, दूसरा कोई पर्टिकुलर उपन्यास वगैरह है तो उसके अंदर जो कैरेक्टर होगा उससे संबंधित क्वेश्चन, या पूछेगा कि ये क्या चीज़ है, काव्य संग्रह है, उपन्यास है, रचना है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है। तो आपको क्वेश्चन की प्रकृति कैसी होगी, क्या होगी, इसको समझना है और ईयर को याद करने में मत लगे रहना कि कौन कब पैदा हुआ था, ठीक है। देखिए, हम लोग आगे को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन के फॉर्म पे ही मैं कराऊंगा। आपको लिखना है कि निठल्ले की डायरी हास्य व्यंग्य किसका है। पहला लिख लीजिए आप, निठल्ले की डायरी, ठीक है, निठल्ले की डायरी, ये अपने आप में एक हास्य व्यंग्य है। कभी-कभी ये भी पूछ देता है कि क्या चीज़ है, ये याद रखना एक प्रकार का हास्य व्यंग्य है अपने आप में, ठीक। कहानी वगैरह, उपन्यास वगैरह ऐसे ऑप्शन आते हैं तो उस टाइम पे क्या लिखोगे, हास्य व्यंग्य, ये अपने आप में हास्य व्यंग्य। और निठल्ले की डायरी हास्य व्यंग्य किससे संबंधित है, हरिशंकर परसाई जी से। और पढ़ाऊंगा वही जो आपके सिलेबस में होगा, हरिशंकर परसाई, ठीक है, हरिशंकर परसाई जी से संबंधित है निठल्ले की डायरी, इसको ध्यान रखना और इसको इंपॉर्टेंट कर देना। इसी के साथ साथ इन्होंने, यानी इन्होंने का मतलब हरिशंकर परसाई जी ने कुछ अन्य हास्य व्यंग्य भी निकाले, इनमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हरिशंकर परसाई जी के हैं, ठीक है। तो आपको हास्य व्यंग्य हैं ये पता होना चाहिए, और कौन कौन से हैं, एक लिखना तुलसीदास चंदन घिसे, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तुलसीदास, तुलसीदास चंदन घिसे, चंदन घिसे, ठीक है, ये भी अपने आप में किसका है, हरिशंकर परसाई जी का ही है, ये ध्यान रखना। दूसरी चीज, सदाचार का ताबीज, यानी बहुत ज्यादा सदाचारी बनोगे, उसका ताबीज पहन के घूमोगे, मतलब मजाक टाइप का, व्यंग्य टाइप का बनाया, ठीक है, सदाचार का ताबीज, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। किसका है? हरिशंकर परसाई जी का सदाचार का ताबीज, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को, ये भी आपका पेपर में पूछा जा सकता है। तो कौन कौन से हो गए? निठल्ले की डायरी, तुलसीदास चंदन घिसे और सदाचार का ताबीज। इसका, इसके अलावा जो मोस्ट इंपोर्टेंट है वह भोला राम का जीव और भूत के पांव, ये सब एग्जाम में आए हुए हैं पहले। भोला राम का जीव, भोला राम का जीव, और एक लिखना भूत के पांव, भूत के पांव, ये भी किसके हैं? हरिशंकर परसाई जी के हैं। भोला राम का जीव, भूत के पांव, सब हास्य के हैं, व्यंग्य है। और एक बारात की वापसी, इतना आप लोगों को इनके बारे में याद रखना है। लास्ट कौन सी? बारात की वापसी। अब देखो घबराना नहीं है, जो इस टाइप की चीजें पढ़ेगा ना सिलेक्शन उसी का होगा, क्योंकि जो अलग टाइप के क्वेश्चन आते हैं जिसके वो सही हो गए उसी का सिलेक्शन भी होता है। थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी। जब मैं कर रहा हूँ आप कौन सा नहीं कर सकते हैं, आप भी तो इतने कैपेबल हैं, पढ़ना ही तो है। पढ़ा मैं रहा हूँ, आपको दिमाग में रखना कि हाँ ये ये चीज़ें थी, चार ऑप्शन से दिमाग में बैठ जाता है। तो ये आपको इनके हास्य व्यंग्य याद रखने हैं। हरिशंकर परसाई जी के मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। तुलसीदास चंदन घिसे, निठल्ले की डायरी, सदाचार का ताबीज, भोलाराम का जीव, भूत के पांव और बारात की वापसी, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है सबके सब, ये याद रखना। नेक्स्ट लिखना है आपने नेताजी कहीन व्यंग्य किसका है, ठीक है। नेताजी कहीन एग्जाम में भी आता है, मनोहर श्याम जोशी जी का, एक प्रकार की वो भी व्यंग्य रचना है, इसको भी इंपोर्टेंट कर देना। नेताजी कहीन, नेताजी कहीन व्यंग्य रचना किसकी है? व्यंग्य रचना किसकी है? मनोहर श्याम जोशी, मनोहर श्याम जोशी जी का है, ठीक है। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, मनोहर श्याम जोशी का नेताजी कहीन व्यंग्य रचना इनकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, किन्नर देश में यात्रा वृत्त किसकी है? राहुल सांकृत्यायन की। ये एक अपने आप में क्या है? यात्रा वृत्त है, यानी यात्रा का वर्णन जिसमें होता है, किन्नर देश में, ठीक है। यानी पूरा आपको क्या लिखना है? किन्नर देश में यात्रा वृत्त। किन्नर देश में तो आपका ये उसका नाम हो गया, और ये क्या चीज है अपने आप में? ये है यात्रा वृत्त, यानी यात्रा वृत्त जैसे जीवनी होती है, जो मतलब किसी की उपन्यास होते हैं, काव्य संग्रह होते हैं, ऐसे ही एक प्रकार के यात्रा वृत्त होते हैं। ये किसकी है? राहुल सांकृत्यायन की। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, राहुल सांकृत्यायन, ठीक है। ये भी आप लोगों को याद रखना है कि यात्रा ये किसकी है। अब देखिए जो मनोहर श्याम जोशी जी हैं उनके बारे में जो एक्स्ट्रा चीज़ें मैंने पहले पढ़ा रखी हैं नेताजी कहीं के अलावा, क्या वगैरह मैंने उसको पढ़ा रखा था, क्या कसब हरक्यूलिस वाला, वो सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये राहुल सांकृत्यायन जी की है किन्नर देश में यात्रा वृत्त, किसकी है? राहुल सांकृत्यायन। अब यात्रा वृत्तांत के लेखक व यायावर के रूप में इनकी पहचान हुई। यायावर उसको कहते हैं जो घुमक्कड़ होता है, या घुमक्कड़ एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं उसको यायावर बोलते हैं। तो राहुल सांकृत्यायन जी किस चीज के लिए जाने गए? यात्रा वृत्तांत के लेखक जाने जाते हैं और साथ साथ ही यायावर के रूप में, ठीक है। तो राहुल सांकृत्यायन जी को याद रखना यायावर के रूप में जाना जाता है। यायावर, यायावर होता है जो घूमने वाला होता है। साथ ही साथ राहुल सांकृत्यायन जी ने एक यात्रा वृत्तांत भी लिखी, ठीक है। तो लिखो यात्रा वृत्तांत के लेखक, यात्रा वृत्तांत भी लिखी, लिखो यात्रा वृत्तांत भी किसकी है, राहुल सांकृत्यायन जी की है, ठीक। अब देखो इसके अलावा इनकी कुछ खास चीजें मैं आपको बताता हूं राहुल सांकृत्यायन जी की, वो आपको ध्यान रखने हैं। उन वो वो याद कैसे करोगे, मेनली आपको सब यात्राओं वाले मिलेंगे, यानी जो एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करते हैं उसी चीज से संबंधित है। तो आप ऐसे लिखोगे, देखो राहुल सांकृत्यायन, ठीक है। तो इनकी कुछ मेन मेन आपको मैं बताता हूं। यात्रा वृत्त के रूप में क्या क्या लिखा है इनने। एक तो तिब्बत में सवा वर्ष इन्हीं की रचना है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। तिब्बत में सवा वर्ष, तिब्बत में सवा वर्ष किसका है, राहुल सांकृत्यायन जी का। इसके अलावा इनकी जो है मेरी यूरोप यात्रा भी इन्हीं की है, साथ साथ ही मेरी तिब्बत यात्रा, घुमक्कड़ शास्त्र इन्हीं की है, ठीक है। तो दूसरा लिखो मेरी यूरोप यात्रा, क्योंकि वो जानी ही किस चीज़ के लिए गए थे, अपने आप में यायावर के रूप में, यानी घुमक्कड़ के रूप में मेरी यूरोप यात्रा। अगला लिखो मेरी लद्दाख यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, ठीक है। साथ साथ ही क्या लिखी इनने, घुमक्कड़ शास्त्र भी इन्हीं की है, घुमक्कड़ शास्त्र, ठीक है। घुमक्कड़ शास्त्र भी किसकी है अपने आप में, राहुल सांकृत्यायन जी की है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। एक अन्य लिखी इनने श्रीलंका की यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, रूस में 25 साल भी इन्हीं की है। एक रचना इनकी यही है, रूस में 25 साल। ये सब के सब इनके बारे में इंपॉर्टेंट है। और आप ये मान के चलिए घूमने वाले व्यक्ति थे, बहुत ज़्यादा घुमक्कड़ी यायावर इसीलिए कहते हैं। रूस में 25 साल किसकी है, अपने आप में राहुल सांकृत्यायन जी की है। इसके साथ साथ ही जापान की यात्रा और श्रीलंका यात्रा भी इन्होंने लिखी। तो क्या लिखोगे, जापान की यात्रा व श्रीलंका की यात्रा, जापान की यात्रा प्लस श्रीलंका की यात्रा, लंका की यात्रा, वो भी किसकी है, राहुल सांकृत्यायन। जो मनोहर श्याम जोशी जी अभी बताया उनके उसमें देख लेना, ठीक है। क्या कसप वगैरह, हरक्यूलिस वगैरह जो भी मैंने कराए थे पहले, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो आपके किसके थे, राहुल सांकृत्यायन जी के। अगला हेडिंग डालना है आपको महादेवी वर्मा के रेखाचित्र। इससे क्वेश्चन मुझे लगता है कि इस बार पूछेगा आपसे, महादेवी वर्मा के रेखाचित्र देखिए, वो कहानी नहीं होगी, वो कोई रचना नहीं होगी, वो रेखाओं के माध्यम से चित्र बनाए होंगे। यानी क्या लिखना है आपने, महादेवी वर्मा के रेखाचित्र, ये चीज देखना, महादेवी वर्मा के रेखा चित्र, ठीक है। तो ये आपका ये क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों के कि कौन से महादेवी वर्मा के रेखा चित्र के अंदर सम्मिलित किए जाते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो जो मैं पढ़ाऊंगा आपको रेखा चित्र, देखिए क्या क्या है इनके रेखा चित्र, ठीक। एक तो आपने सबसे पहले लिखना है अतीत के चलचित्र, और उसको मोस्ट इंपोर्टेंट करना, अतीत यानी पास्ट के चलचित्र। क्वेश्चन पूछेगा आपसे ये क्या है अपने आप में अतीत के चलचित्र, तो सीधे सीधे बता देना कि अपने आप में रेखा चित्र हैं अपने किसके, महादेवी वर्मा जी के अतीत के चलचित्र इनकी है। दूसरा इनकी स्मृति की रेखाएं वो पथ के साथी, सब के सब क्या हैं अपने आप में स्मृति की रेखाएं, स्मृति की रेखाएं जो मैं ऊपर लिखवा रहा हूं कि ये क्या है, इस पॉइंट को ध्यान रखना है रेखा चित्र को, स्मृति की रेखाएं, साथ ही साथ पथ के साथी व मेरा परिवार, क्या लिखोगे, पथ के साथी, पथ के साथी मेरा परिवार, मेरा परिवार, ठीक है, मेरा परिवार। ये किसके हैं, सबके सब अपने आप में रेखा चित्र हैं किसके, महादेवी वर्मा जी के। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको ये याद रखना है कि ये क्या है अपने आप में रेखा चित्र। और एक और लिख लीजिए स्मारिका, मतलब ये भी आपका पूछा जा सकता है कि क्या है, ठीक है। तो स्मारिका यानी स्मरण टाइप, स्मारिका, ये सब के सब रेखा चित्र हैं महादेवी वर्मा जी के। अब इससे जो क्वेश्चन बन सकता है आपके, एक तो मेरा परिवार जो इन्होंने लिखी है उसमें पशु और पक्षियों के रेखा चित्र का वर्णन किया है, वो इसमें किया है। तो महादेवी की किस रेखा चित्र में पशु पक्षियों का वर्णन मिलता है, ऐसे जब क्वेश्चन आता है ना तो वहां बेहोश होने वाली हालत नहीं होनी चाहिए। पशु पक्षियों का वर्णन, पक्षियों का इसमें वर्णन मिलता है। मेरे पथ के साथी में क्या है, इनके टाइम के जो थे यानी इनके समकालीन जो राइटर हुआ करते थे या जो हिंदी साहित्य वगैरह में काम करते थे उनके बारे में वर्णन मिलता है। तो पथ के साथी में नीचे आप खुद लिख लीजिए, रविन्द्रनाथ टैगोर, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी आदि के बारे में इसमें क्या मिलता है, वर्णन मिलता है, इनके समय के थे। तो क्या क्या लिखा, मैथिली शरण गुप्त, रविन्द्रनाथ टैगोर, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी, निराला जी के बारे में इसमें क्या मिलता है, इनके पथ के साथी से लग रहा है कि उस समय का इनके वर्णन मिलता है, ठीक है। स्मृति की रेखाएं, अतीत के चलचित्र और स्मारिका सबके सब रेखा चित्र हैं। और एक और है उसका नाम है गौरा गाय, क्या लिखोगे, गौरा गाय। ये सब के सब महादेवी वर्मा की क्या है, रेखा चित्र हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट करना, ध्यान रखना ही क्या है अपने आप में पूछेगा वो रेखा चित्र है, ठीक है। इन चीजों को आपने ध्यान देना है। नेक्स्ट है मेरी जीवन यात्रा किसकी आत्मकथा है, राहुल सांकृत्यायन की। लिखो मेरी जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा ये अपने आप में क्या है, एक आत्मकथा है, जब आदमी खुद लिखता है, ठीक है, आत्मकथा, आत्मकथा खुद की कथा होगी इसकी। और ये है किसकी, राहुल सांकृत्यायन जी की। इसको भी मोस्ट इंपोर्टेंट आप लोगों ने करना है, क्या है, राहुल सांकृत्यायन, ठीक है, सांकृत्यायन जी की, राहुल सांकृत्यायन जी की है मेरी जीवन यात्रा आत्मकथा, राहुल सांकृत्यायन। अब नेक्स्ट आता है, आप लोगों ने ये लिख लिया होगा, एक कहानी यह भी, यह ये किसकी आत्मकथा है, मन्नू भंडारी जी की, ठीक है। वैसे आत्मकथा तो नहीं कह सकते उसमें, लेकिन उन्होंने अपने जीवन के बहुत से पहलुओं के बारे में उसमें फोकस डाला है। तो एक कहानी यह भी किसकी आत्मकथा है, मन्नू भंडारी, मोस्ट इंपोर्टेंट। सेलेक्टेड पढ़ा रहा हूँ, सेलेक्टेड ये वाली चीजें, जिसने बाकी पढ़ना है ईयर वगैरह मत पढ़ना, ये किसकी आत्मकथा ही समझ के चले, वैसे प्रॉपर आत्मकथा नहीं है ये। ये किसकी है, मन्नू भंडारी की, मन्नू भंडारी, ये भी बहुत पेपरों में पूछा जाता है। एक कहानी यह भी किसकी आत्मकथा है, मन्नू भंडारी जी की। नेक्स्ट आता है प्रेमचंद जी की जीवनी है, कितने भागों में बटी है, मतलब कितने लोगों ने लिखा है उसको, तीन अलग अलग चीजों में है, ठीक है। प्रेमचंद की जीवनी लिखो आप, यानी इनकी जीवनी के बारे में तीन भागों में ये बटी है। कितने भागों में, तीन, यानी तीन किताबों में इसका वर्णन मिलता है। और उन तीनों का एक तो प्रेमचंद का घर जो उनकी मिसेज यानी उनकी वाइफ ने लिखा था, एक किताब है प्रेमचंद का घर, प्रेमचंद का घर, ये इनकी पत्नी ने लिखा था। एक इनके बेटे ने लिखा था, और बेटे ने जो लिखी थी उसको बोला जाता था कलम का सिपाही, अमृत राय उसका नाम था इनके बेटे का, ठीक है, कलम का सिपाही, कलम का सिपाही, ये इनके बेटे ने लिखा, अमृत राय, उसका नाम ब्रैकेट में लिख दो, अमृत राय लिख देना आप लोग ब्रैकेट में, ठीक है, कलम का सिपाही। तीसरा है कलम का मजदूर, कोई अपने आप में गोपाल नाम था, मदन गोपाल, उसने लिखा था, यानी कलम का मजदूर, ठीक है, मदन गोपाल जी ने, कलम का मजदूर, ये किसने लिखी, मदन गोपाल ने। यानी अगर आपसे ये पूछता है कि प्रेमचंद की जो जीवनी है कितनी किताबों में उसका वर्णन मिलता है, तीन किताबों में, और ये तीन किताबें ये हैं, पहली उनकी मिसेज ने यानी वाइफ ने लिखी थी, दूसरा उनके बेटे ने, और तीसरा कोई मदन गोपाल जी थे उन्होंने ये लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, व्योमकेश दरवेश किसकी जीवनी है, तो ये भी इंपॉर्टेंट कर देना आप लोग, ठीक है, व्योमकेश, ठीक है, ऐसे ही लिखना है इसको, व्योमकेश दरवेश किसकी जीवनी है, दरवेश जीवनी है किसी के, ठीक है, ये क्या है अपने आप में, जीवनी है किसी की, और उनका जो नाम है, ये जो जीवनी है ये अपने आप में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है, और ये खुद नहीं लिखी है उन्होंने, हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये भी आपके सिलेबस में है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। इन्हीं क्वेश्चन से सिलेक्शन होता है, जब आएंगे तब आएंगे, ठीक है। तो और ये व्योमकेश दरवेश लिखी किसनी है, विश्वनाथ त्रिपाठी जी उनका नाम है, ये लिखी किसनी है, विश्वनाथ त्रिपाठी द्वारा लिखित, लिखो विश्वनाथ त्रिपाठी द्वारा लिखित। ये ध्यान रखना कि विश्वनाथ त्रिपाठी जी ने ये लिखी है और है किसके ऊपर, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के। नेक्स्ट क्वेश्चन एक लिखिए आप, प्रेम विवाह। देखिए एक इनकी बहुत प्रसिद्ध रचना आपको मैं बताता हूँ, उसका नाम है कंकाल, जयशंकर प्रसाद क्या है वो। और जो कंकाल है वो एक बार दिल्ली के जो एग्जाम था दिल्ली में पूछा गया था 2015 में क्वेश्चन कि कौन सी जयशंकर प्रसाद जी की रचना अपने आप पर प्रेम विवाह और सेक्सुअल कंटेंट पे आधारित है, ठीक है, वो कंकाल ही थी। तो ठीक है, तो लिख लीजिए जयशंकर प्रसाद जी की कौन सी रचना, मैं ऐसे लिख रहा हूँ शॉर्ट, ठीक है, जयशंकर प्रसाद की कौन सी रचना प्रेम विवाह और साथ में सेक्सुअल कंटेनमेंट लिख दो पर आधारित थी, पर आधारित। और यह है अपने आप में कौन सी, मतलब ये आ, कंकाल, कंकाल है, ठीक है। ये चीज़ें आधारित है, इसमें बताया गया है इसमें कि समाज में जो कुरीतियां हैं क्या हैं, इस संबंध में इसके बारे में बताया गया है और साथ में प्रेम विवाह के बारे में भी वो है कंकाल और है किसकी, जयशंकर प्रसाद जी की। नेक्स्ट आपने लिखना है कुरु कुरु स्वाहा उपन्यास किसका है, वही मनोहर श्याम जोशी जो मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। कुरु कुरु स्वाहा उपन्यास है ये, मोस्ट इंपोर्टेंट करना है इसको, उपन्यास। और यह है किसका, मनोहर श्याम जोशी लिखिए, मनोहर श्याम जोशी, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। इनके अन्य भी हैं आपको कुछ देखने को मिलेंगे, जैसे एक कसब है, एक हरिया हरक्यूलिस की हैरानी है जो मैं आपको बता रहा था पहले भी मैंने आपको बताया है, कसब भी इन्हीं का है, ये सब इंपोर्टेंट है। हरिया हरक्यूलिस की कहानी, हरिया, ये क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है कि कसब किसकी है, हरिया हरक्यूलिस की हैरानी किसकी है, ऐसे ही पूछेगा, ठीक है। हरिया हरक्यूलिस, हरिया हरक्यूलिस की कहानी, इसको पूरा लिख लीजिए, हरिया हरक्यूलिस की कहानी या हैरानी लिख लीजिए, किसकी है, मनोहर श्याम जोशी की। और हमजाद और टाटा प्रोफेसर भी इसकी है, हरिया हरक्यूलिस की हैरानी की हैरानी। साथ साथ एक है हमजाद, हमजाद और टाटा प्रोफेसर, ठीक है। लास्ट एक और लिख लीजिए, टाटा प्रोफेसर, टाटा प्रोफेसर जो भी कहते हो, ठीक, टाटा प्रोफेसर, ये भी किसकी है अपने आप में, ये अब सब के सब मनोहर श्याम जोशी जी की हैं, आपको ऐसे ही इसको याद रखना है, ठीक है। टाटा प्रोफेसर भी किसकी है, मनोहर श्याम जोशी जी की है। अब मनोहर श्याम जोशी जी के बारे में जो हमने पहले पढ़ा था वो तो देखना ही है, लेकिन ये भी आपके ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको फोकस आप लोगों ने करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एक उपन्यास है बहुत फेमस, उसका नाम है इरावती। और वो इरावती किस चीज़ पे आधारित है, वो ऐतिहासिक घटनाओं पे आधारित है, यानी इतिहास पे, जैसे बौद्ध के टाइम के, शुंग वंश के टाइम पे, अलग अलग टाइम के इतिहास का उसमें वर्णन बताया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, जयशंकर प्रसाद जी की कौन सी रचना अपने आप में ऐतिहासिक है, ठीक है, यानी इतिहास के बारे में बताया है। तो देखो जयशंकर प्रसाद की कौन सी रचना, पूरा लिखना आप, ऐतिहासिक है, ऐतिहासिक है, यानी इतिहास के बारे में बताया है। और इसका नाम है इरावती, इरावती मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। और ये इनका अधूरा उपन्यास भी है, कैसा है ब्रैकेट में लिख लो, अधूरा उपन्यास। जयशंकर प्रसाद का कौन सा उपन्यास अधूरा उपन्यास है? इरावती। अधूरा उपन्यास कौन सा है पूछता है अपने आप में, इरावती है। और जयशंकर प्रसाद का कौन सा उपन्यास ऐतिहासिक है? इरावती। और इसी को अधूरा उपन्यास भी बोलते हैं जयशंकर प्रसाद जी का। ये थे आपके, ठीक है। अब देखिए इससे आगे को नेक्स्ट कौन से हैं। तो आपको लिखना है अनामदास का पोथा उपन्यास किसकी है, इसको भी आप लोगों ने मोस्ट इंपोर्टेंट करना है। यह है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की, ठीक है। तो लिखो अनामदास का पोथा, अनामदास, जो मैं ये करा रहा हूँ ये तो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है, ये तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, भगवान करेगा तो इसी से काम बन जाएगा आपका। अनामदास का पोथा ये किसकी है अपने आप में? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की, ठीक है। तो आप लोग पूरा लिखना, मैं शॉर्ट लिखूंगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी लिखना, ठीक है। हजारी प्रसाद एच पी डी लिखा है मैंने, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की है अनामदास का पोथा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोगों ने उपनिषद सुने होंगे, उपनिषदों के अंदर बहुत से हैं, उसमें से एक छांदोग्य उपनिषद आता है। उस छांदोग्य उपनिषद के अंदर जो अनामदास का पोथा इसकी उपन्यास है उसका सर्वाधिक प्रयोग किया गया है इसका कहाँ? छांदोग्य उपनिषद के अंदर। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आप लोग लिखो छांदोग्य उपनिषद के अंदर प्रयोग, उपनिषद के अंदर सर्वाधिक प्रयोग, सर्वाधिक प्रयोग लिखना है आपने, ठीक है, सर्वाधिक प्रयोग लिख देना छांदोग्य उपनिषद के अंदर। नेक्स्ट इसके अलावा आता है इस चीज को जो अनामदास का पोथा इसकी उपन्यास है, इसको रैक्व आख्यान भी कहा जाता है। रैक्व आख्यान इसे किस नाम से भी जाना जाता है, क्या पता क्वेश्चन पूछ दे हजारी प्रसाद द्विवेदी की कौन सी रचना रैक रैक्व आख्यान भी कहलाती है, तब आपको अनामदास का पोथा याद रखना है, रैक्व आख्यान, ठीक है, इसी की है। इनके साथ साथ ही इनकी दो बहुत फेमस और अपने आप में नेक्स्ट आपको बताऊंगा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की दो उपन्यास हैं, एक का नाम है बाणभट्ट की आत्मकथा और एक का नाम है चारुचंद्र लेख। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, अन्य लिखना आप, बाणभट्ट की आत्मकथा, बाणभट्ट की आत्मकथा, ठीक है, आत्मकथा उपन्यास किसकी है? आत्मकथा, ये भी उपन्यास है, ठीक है। ये को पूछता है क्वेश्चन आपसे कि ये क्या है करके, ये उपन्यास है। और साथ ही साथ एक अन्य उपन्यास है उसका नाम है चारुचंद्र लेख, ये भी किसकी है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की, चारुचंद्र लेख। ध्यान रखना कि ये अपने आप में क्या है, चारुचंद्र लेख उपन्यास है दो के दो, ठीक है, ये क्या है अपने आप में उपन्यास। और ऊपर वाला भी क्या है, उपन्यास है, ये भी अनामदास का पोथा भी क्या है अपने आप में उपन्यास है। आप लोगों को ये ध्यान रखना कि बाणभट्ट की आत्मकथा और चारुचंद्र लेख किसके उपन्यास है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के। अब इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है, इसमें एक नायिका का क्वेश्चन पूछता है कि बाणभट्ट की आत्मकथा में प्रमुख नायिका कौन है, उसका नाम है भट्टिनी, ठीक है। तो भट्टिनी किसकी नायिका है पूछेगा क्वेश्चन आपसे, इस प्रकार के क्वेश्चन है, कुछ करेक्टर के पूछता है। भट्टिका, भट्टिनी यानी भट्टिका या भट्टिनी जो भी दिखते हैं आप, बाणभट्ट की आत्मकथा की नायिका है, उसका नाम है भट्टिनी, ठीक है। भट्टिका नहीं है, भट्टिनी होगा नायिका में, भट्टिनी। भट्टिनी किसकी नायिका है पूछेगा आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट कर देना इसको, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। भट्टिनी नायिका किसकी है, अपने आप में बाणभट्ट की आत्मकथा की नायिका को भट्टिनी नायिका कहा गया, मतलब भट्टिनी उसमें है। अब देखिए इसमें अपने आप में जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, क्योंकि अलग अलग धाराओं के उपन्यासकार आते हैं या कोई रचनाकार आते हैं, जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को माना जाता है वो माना जाना जाता है सांस्कृतिक मिथिकी धारा के उपन्यासकार, ठीक है। आप इसको ऐसे ही पढ़ लेना, सांस्कृतिक सांस्कृतिक मिथिकी धारा के, मिथक होता है जो, मिथिकी धारा के उपन्यासकार लिख देना, सांस्कृतिक मिथिकी धारा के उपन्यासकार कौन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है। सांस्कृतिक मिथिकी करना, सांस्कृतिक मिथिकी धारा के उपन्यासकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। और भट्टिनी नायिका किसकी है अपने आप में, बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास में एक नायिका है जिसका नाम है भट्टिनी। अब इनका जो बेसिकली जो क्रम है, एक बार पूछा गया था कि इनका क्रम क्या है, मतलब कौन सी सबसे पहले कौन सी आई इनकी, बाणभट्ट की आत्मकथा लिखो, पूरा लिखना, क्रम लिखना, बाणभट्ट की आत्मकथा। उसके बाद जो इन्होंने निकाली वो निकाली चारुचंद्र लेख, ठीक है। तो दूसरा क्या लिखोगे, चारुचंद्र लेख उपन्यास। फिर निकाली इन्हें पुनर्नवा, पुनर्नवा, और लास्ट में क्या निकाली इन्हें अनामदास का पोथा। इन इसका क्रम ये है, ये सब इन्हीं की है, बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र लेख, पुनर्नवा और आरु, ये अपने आप में अनामदास का पोथा, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट आपको एक क्वेश्चन तो यहाँ पे से जो मैं आप कराऊंगा, आने के पूरे चांसेस है कि आपका एक नंबर का क्वेश्चन आ जाए, और वो है प्रेमचंद के उपन्यासों से संबंध में। और बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है हिंदी के अंदर कि प्रेमचंद के उपन्यासों से कोई ना कोई क्वेश्चन आपका आ जाए। तो जो प्रेमचंद है उनके बेसिकली जो उपन्यास निकले थे वो ग्यारह उपन्यास उनके निकले थे, और हो सकता है कि कई तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्रम ही पूछ देगा उनके उपन्यासों के। तो जो मैं लिख रहा हूँ वो क्रम है, याद रखना, ठीक है। सबसे पहले उनकी निकली थी सेवा सदन, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है उपन्यास के अंदर, ठीक है। उपन्यास अलग होते हैं, ये उपन्यास है, कहीं आप पता लगा कहानी कर दिया आपने वहाँ, उपन्यास अलग चीज़ होती है, उपन्यास है, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने जो उपन्यास अपना निकाला था वो निकाला था सेवा सदन 1918 में। और जो इस सेवा सदन है इसका जो उर्दू में, पहले उर्दू में लिखा गया था, फिर हिंदी में इसको सेवा सदन किया गया था, और उर्दू में इसका नाम हुआ करता था बाजारे हुस्न, ठीक है। तो इसको नाम लिख लो बाजारे हुस्न उर्दू में, बाजारे हुस्न इसका नाम था। और ये किस भाषा में था पहले? उर्दू में। और इसका बाद में ट्रांसलेशन सेवा सदन से किया गया 1980 में। पहली रचना हुई थी बाजार हुस्न, ठीक है, या सेवा सदन। उसके बाद जो इनकी रचनाएं हैं वो लिख लीजिए आप, वरदान, प्रेमाश्रम और रंगभूमि। क्या लिखोगे? वरदान, सब उपन्यास है ये, प्रेमास प्रेमाश्रम, नेक्स्ट लिखो रंगभूमि। ये उपन्यासों से क्वेश्चन बनने के बहुत चांसेस है। जो इनका जो प्रेमाश्रम उपन्यास है या जो वरदान है, उसके बाद जो रंगभूमि है, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है रंगभूमि। और वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें गांधीवाद की झलक दिखती है, गांधी के विचारों की झलक दिखती है। और ये जो रंगभूमि है इसमें इसने जो आपको मैंने सर्वहारा वर्ग बताया था, श्रमिक वर्ग जो वर्ल्ड हिस्ट्री में समझाया था, सर्वहारा वर्ग और पूंजीपति वर्ग के बीच के संघर्ष की कहानी भी इसमें मिलती है, ठीक है। तो इसको ब्रैकेट में लिखो गांधीवादी, यानी गांधीवाद इसमें दिखता है, प्लस सर्वहारा व पूंजीपति के बीच संघर्ष, सर्वहारा प्लस पूंजीपति वर्ग के बीच संघर्ष की कहानी है इसमें, वर्ग के बीच संघर्ष की इसमें कहानी देखने को मिलती है। रंगभूमि इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। प्रेमाश्रम, वरदान, रंगभूमि। जो रंगभूमि है इसका भी अपने आप में पहले उर्दू में किया गया था और उर्दू में इसका नाम हुआ करता था, उसका नाम था चौगाने हस्ती, ठीक है। तो रंगभूमि के ब्रैकेट में लिखो चौगाने हस्ती, चौगाने हस्ती। और ये चौगाने हस्ती जो था ये उर्दू में था पहले, और इसी को बाद में रंगभूमि कर दिया गया, चौगाने हस्ती था, ठीक है, रंगभूमि का। नेक्स्ट इनका जो उपन्यास आता है वो आता है कायाकल्प, निर्मला, प्रतिज्ञा और गबन। तो अगला लिख लीजिए, ये इसी क्रम पर आए थे, कायाकल्प, ये एक क्रम है, ठीक है। कायाकल्प क्या, निर्मला, प्रतिज्ञा और गबन। निर्मला सब उपन्यास है इनकी, प्रतिज्ञा, गबन, ठीक, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कायाकल्प, निर्मला, प्रतिज्ञा और गबन। उसके बाद जो इन्होंने लिखी वो लिखी कर्मभूमि, गोदान और मंगलसूत्र, ठीक है, इतने ही इन्होंने लिखे। कर्मभूमि लिख लीजिए एक, कर्मभूमि और गोदान और मंगलसूत्र। मंगलसूत्र इनका अधूरा उपन्यास है, मैंने पहले भी बताया था आपको, मंगलसूत्र के ब्रैकेट में कर देना अधूरा उपन्यास, और ये पहले भी बताया था कि मंगलसूत्र अधूरा उपन्यास है इनका। तो जो गबन है, गबन इनका अंतिम उपन्यास था, और उसके बाद जो मंगलसूत्र है अपने आप में, मतलब गबन से, गबन के बाद जो अपने आप में गोदाम है, सॉरी गोदान अपने आप में अंतिम उपन्यास है, गबन नहीं गोदान अंतिम उपन्यास है। मंगलसूत्र अपने आप में अधूरा उपन्यास का नाम पूछेगा, अंतिम का पूछेगा, पहले का पूछेगा उपन्यास के अंदर, ठीक है। अब जो निर्मला इनकी उपन्यास है इसके अंदर इन्होंने दहेज व अनमेल विवाह की बात कही है। तो निर्मला के ब्रैकेट में लिखोगे आप दहेज प्लस अनमेल विवाह, अनमैचिंग, विवाह की इन्होंने बात कही है, ठीक है। दहेज वगैरह के बारे में इसमें वर्णन किया गया है। और जबकि जो गबन है इनके उपन्यास, जो मतलब प्रतिज्ञा है, उसमें के अंदर इन्होंने विधवा और अछूतू की बात कही है, विधवा वगैरह, ठीक है। प्रतिज्ञा के ब्रैकेट में लिखो विधवा प्लस अछूतू के बारे में बताया गया, ठीक है। अछूतू से संबंधित है ये वाला प्रतिज्ञा, ये कुप्रथा वगैरह से संबंधित था, ठीक, ये वाली चीजें। अब देखिए चौगाने हंसते आपको पता चल गया, बाज, बाजारे हुस्न आपको पता चल गया। साथ ही साथ एक सामाजिक उपन्यास जो था इनका, उसका नाम था गोदान। जो इनका अंतिम उपन्यास गोदान है वो अपने आप में सामाजिक उपन्यास लिख दो, सामाजिक उपन्यास लिखना है, ठीक है। तो देखो कितने उपन्यास बेसिकली थे, ग्यारह। पहला कौन सा था, सेवा सदन, कब प्रकाशित हुआ था, एटीन में, किस नाम से हुआ था ये। अंतिम कौन सा था, गोदान। अधूरा कौन सा था, मंगलसूत्र। विधवा अछूत, और इसके बारे में वर्णन किसमें मिलता है, ये आपका था इनके बारे में, ठीक है। अब देखिए एक मोस्ट इंपोर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूँ। जैसे प्रेमचंद की जो उपन्यास है इनके कैरेक्टर बहुत पूछे जाते हैं एग्जामों में कि इसका मुख्य पात्र कौन था। तो आप लोग मेन मेन जो मैं इंपॉर्टेंट करवाऊंगा वो कर लेना, बाकी छोड़ देना, ठीक है। यहाँ लिखो आप उपन्यास और यहाँ लिखोगे मेन उसका कैरेक्टर यानी पात्र, कि आखिर उसके अंदर कौन पात्र थे, ये आप लोगों ने देखना है, ठीक है। जो सेवा सदन है इनका, इसका तो नहीं पूछता वैसे बेसिकली। सेवा सदन, सेवा सदन के अंदर जो इनके पात्र हैं उसके अंदर आते हैं आपके सुमन, गजाधर, कृष्णचंद्र और शांता, ठीक है। क्या क्या लिखोगे, सुमन, कभी पूछ देगा कि सुमन किसका मुख्य पात्र है, गजाधर, ठीक है, सुमन हो गया, गजाधर हो गया। इसके अलावा दो और आते हैं, एक का नाम कृष्णचंद्र और एक शांता, ये सब इसी के कैरेक्टर हैं, शांता और कृष्णचंद्र। थोड़ा दिक्कत होगी पढ़ने में, लेकिन यही सिलेक्शन देते हैं, ठीक है, सेवा सदन। दूसरा जो आता है इनका वो आता है कर्मभूमि, और कर्मभूमि के जो कैरेक्टर हैं वो ध्यान रखना। कर्मभूमि एक ही पूछेगा, अभी इस वाले से पूछना बहुत कम चांसेस है, लेकिन इससे पूछ सकता है अमरकांत और समरकांत। ये अमरकांत पूछता है कि कौन मुख्य पात्र है, अमरकांत के नीचे हाईलाइट कर देना। इसके साथ साथ समरकांत, समरकांत, ये दोनों किसके कैरेक्टर हैं, कर्मभूमि में मुख्य पात्र हैं इसके उसमें। बाकी मैना, सुसदा और सकीना भी इसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्या क्या देखने को मिलेंगे, मैना, सुसदा और सकीना, सकीना, ये सब के सब क्या हैं, कर्मभूमि के मुख्य कैरेक्टर हैं, लेकिन ध्यान अमरकांत का आपने रखना है। नेक्स्ट आपने जो मिलता है गबन, और गबन का तो मोस्ट इंपोर्टेंट है इसकी जो नायिका है, और उसकी नायिका का जो नाम है वो है अपने आप में जालपा। इसको मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना है, ठीक है, जालपा इसकी क्या है, नायिका, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इसको। जालपा किसकी मुख्य नायिका है, गबन उपन्यास की है, ठीक है। बाकी अलग हैं, रतन, जोहरा, रामनाथ वगैरह हैं, वो भी हम लोग लिख लेते हैं, लेकिन इंपोर्टेंट नहीं है। रतन, रामानाथ, जोहरा, ये भी इसके कैरेक्टर है, लेकिन आपको क्या ध्यान रखना है, जालपा याद रखना है। और नेक्स्ट आपका आता है रंगभूमि, और रंगभूमि का जो मुख्य कैरेक्टर है वो है सूरदास। ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रंगभूमि का मुख्य कैरेक्टर लिख लीजिए आप, सूरदास। पूछेगा आपसे सूरदास किसका मुख्य कैरेक्टर है, तो आप बता देना रंगभूमि। इसके अलावा कुछ और हैं जैसे सोफिया, मिठुआ, सुभागी, वो हमने देखना नहीं है, इंपॉर्टेंट आपको ये करना है, ठीक है। सोफिया इंपॉर्टेंट नहीं है, सुभागी, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सूरदास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सोफिया, सुभागी, मिठुआ, विनय, भरत वगैरह सब छोड़ दो, ठीक है। सोफिया, सुभागी, विनय, मिठुआ, भरत और महेंद्र, ये इसके कैरेक्टर हैं अपने आप पर रंगभूमि। लेकिन आपको सूरदास याद रखना है, जालपा ऊपर वाले का, अमरकांत इसका, ये तीन के तीन आपको याद रखने हैं, ठीक है। और लास्ट आता है आपका इससे क्वेश्चन, गोबर किसका मुख्य पात्र है? उपन्यास किस उपन्यास का मुख्य पात्र गोबर है? मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, गोदान का नाम से ही लग रहा है गोदान, ठीक है। लिखो गोबर किसका मुख्य पात्र है, गोबर किसका मुख्य पात्र है? गोदान का, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है प्रेमचंद के बारे में। अब दो तीन फैक्टर और बचते हैं, ये आपको पता है महाभोज उपन्यास किसका है, महाभोज उपन्यास लिख लीजिए, उपन्यास है, ठीक है, उपन्यास ये है अपने आप में मन्नू भंडारी का, ये मैंने पहले भी कराया था, इसको इंपॉर्टेंट कर देना। और एक इंच मुस्कान इसकी प्रसिद्ध है, लेकिन वो अकेले इन्होंने नहीं लिखा, एक राजेंद्र यादव जी थे उनके साथ मिलकर लिखा। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि मन्नू भंडारी जी की कौन सी रचना स्वयं के द्वारा अकेले नहीं लिखी गई, और वो है अपने आप में एक इंच मुस्कान, ठीक है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, एक इंच मुस्कान, ये दो लोगों के द्वारा संकलित है। एक तो है आपका अपने मन्नू भंडारी जी और दूसरे हैं राजेंद्र यादव, राजेंद्र यादव, ये भी याद रखना है। और लास्ट आज का फैक्ट है आपका बंटी, वो मैं पहले भी करा चुका हूं, वो भी किसकी है? मन्नू भंडारी की। आपका बंटी ये है किसकी? मन्नू भंडारी की, ठीक है। ये आपको देखना है, ये पहला पार्ट था आपके इन क्वेश्चनों का जो एक्स्ट्रा लेवल के हैं, इसमें से बहुत से कराए हैं, लेकिन इन क्वेश्चनों को बहुत फोकस आपको करना है। भगवान ने चाहा तो आपका काम बन जाएगा। और यही एक ऐसी चीज़ है ना जो स्कोरिंग है, और मैं ये मानता हूँ हिंदी अब आपका सिलेक्शन दिलाने में सबसे महत्वपूर्ण रोल निभाएगा। उत्तराखंड सबके आने हैं अब थर्टी प्लस नंबर सबके, जीएस भी मान के चले ट्वेंटी, फिफ्टीन से ट्वेंटी सभी जाएंगे, लेकिन यहाँ जिसने कमाल कर दिया यहाँ उसका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं तो एक रियलिटी ये है आठ नौ नंबर से ऊपर भी नहीं बढ़ पाते हैं बहुत से लोग, ठीक है। तो ये हो गया, एक और पार्ट इसका आएगा, वो नेक्स्ट डे आएगा। फिर मिलते हैं आपके साथ, ध्यान रखिए, थैंक यू.